अगर आप चाते हैं वजन घटाना तो दिन में इतनी रोटी और चावल खाएं कुछी दिनों में दिखेगा आपको गजब का असर आज मेरा ये वीडियो स्पेशली आप लोगों की हेवी रिक्वेस्टिट वीडियो पर बनाया गया है आप लोगों के बहुत दिन से मेल आ रहे थे कि हमें रोटी खानी चाईए या चावल अगर रोटी खाएं तो कितनी खाएं कप खाएं चावल खाएं तो किस तरीके से खाएं क्योंकि हमारा खाना उसके बिना complete नहीं होता तो चावल कितनी quantity में खाने चाईए या किस तरह से ब तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं आप ही के सवालों के जवाब। तो चलिए जानते हैं कि वेट लॉस डाइट प्लान के हिसाब से हमें कितनी रोटी और चावल कप और कैसे खाने चाहिए। चावल खाए या रोटी वेट लॉस के लिए क्या है भैतर। इसके लिए जानना हमें जरूरी है कि दोनों की नुट्रिशन वैल्यू क्या है। तो सबसे पहले मैं इंट्रिउस करूंगे इसमें चपाती को। चपाती पूरी तरीके से कार्भो हाइट्रेट से भरी नहीं होती। इसमें कई तरह के माइक्रो नुट्रिशन के साथ प्रोटीन और फाइबर भी होता है। एक 6 इंच के चपाती में करीब 15 ग्राम कार्ब्स, 3 ग्राम प्रोटीन और 0.4 ग्राम फैट होता है। इस एक चपाती में 71 क्यालोरी होती है। अब हम बात करते हैं राइस की नुट्रिशन वैल्यू की। वन थर्ड सर्विंग राइस में करीब 80 क्यालोरी होती है। यानि एक पानी में घुलनशील वाइटमिन B होता है जो DNA बनाने और नई कोशिकाओं को बनाने के लिए जरूरी होता है। दोनों में लोहे की समान मात्रा होती है। लेकिन चावलों में रोटी के तुलना में फासफोरस और मेगनेशियूम की मात्रा कम होती है। फासफोरस किट्नी के लिए महत्वपून है और कोशिकाओं की ये मरमब के लिए भी मददगार होता है। वहीं आईरन लाल रख कोशिकाओं के निर्मान के लिए मेगनेशियूम रख चाप और शकरा के सतर को नियंतरत करने के लिए जरूरी होता है। चावल और चपाती में से किसी एक को यूज़ करना चाहिए, तो आप चपाती ही यूज़ करें, लेकिन आज कल ग्लूटन फ्री डाइट का चलन है, इसके लिए लोग चपाती की जगा चावल लेने लगते हैं, ये सही विकल्प नहीं होगा, क्योंकि सफेज चावल पॉलिश वाले हैं, इसमें पोशत तत्व कम होते हैं, और चीनी की तरह काम देते हैं, अगर आप चावल ही लेना पसंद करते हैं, तो वाइट राइस की जगा ब्राउन राइस ले, तभी आपको उससे फायदा मिलेगा, वेट लॉस करने वालों को एक दिन में कितना कारप लेना चा कारप का लक्षे रखना चाहिए, लेकिन अगर आप तेजी से वजन घटाने का लक्षे रख रहे हैं, तो आपको हर दिन केवल 50-150 ग्राम कारप काने का ही लक्षे रखना चाहिए, तभी आप वेट लॉस कर पाएंगे, प्रते दिन आपको कितनी रोटी और चावल खाने च आप अपनी धोपैर की डाइट में दो चपातियां और आधा कटोरी चावल भी शामिल करें, बाकी का हिस्सा सबजियों और सलात से भरें, वहीं राद में बेहत हलकी डाइट लें, राद में चावल लेने से बचें, इसकी जगा आप चाहें तो थोड़ा सा तेल या घी के स लाद एक भरवा पराथा खा लें, इसके अलावा चीला भी डिनर में ले सकते हैं, चावल और रोटी के इंटेक को आप कम कर सकते हैं, लेकिन इसे इंकार नहीं कर सकते, क्योंकि ये कार्बोहाइट्रेट से भरे होते हैं, ऐसे में इनका विकल्प रोजाना जरूरी हो जात ये लो ग्लास्मिक इंडेक्स के श्रेनी में आ जाएगी, जो ब्लड शुगर को खाना खाते ही शुगर में कनवर्ट होने से रोखता है, इसलिए आप लंबे समय तक पेट भरा हुआ महसूस करेंगे, और मैं आपको ये सला दूँगी कि अगर आपने दिन में एक अच्छी डाइट ले लेई हैं तो रात का खाना स्किप करें, बहुत हलका खुलका लें, सोने से पहले दूद जरूर लें और कुछ आप उसमें ड्राइफरूट शामिल कर सकते हैं, जैसे कि आपको रात को लेट नाइट ग्राविंग भी नहीं होगी, मतलब आपको एक्स्ट्रा क्योंकि आपने रात को डाइट नहीं ली, हैवी डाइट नहीं ली, या साथ से आठ बजे के बीच में, आप सबजियों को सारी वेजुटेबल्स को हलका फ्राइ करकर, आप ना जाद उसको पकाएं, ना जाद उसको कच्चा छोड़ें, थोड़ा सा कच्चा पका बनाकर, उसमें नीबू डाल कर, वो खाएं, डिफिनेटली आपका पेट भी भढ़ जाएगा, आपको सारे निट्रिशन से मिल जाएंगे, और आपका वेट लॉस हंडर एन बन पसंट होगा, चावल और रोटी को कम करें, तो उर्जा के लिए क्या खाएं, आप लोगों के माइन मे बलकि ब्राउन राइस को चूस करें, तो मैंने अपनी इस वीडियो में आपको सारे कोशन का आंसर दिया है, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, तो अगर आप 2,000 क्यालोरी इंटेक कर रहे हैं, उसके एकॉर्डिंग आपको कितने ग्राम कार्ब्स खाने चाहते हैं, तो आपको कितने ग्राम कार्ब्स खाने चाहिए, जितने भी कोशन आप लोगों के मेरे पास आयते हैं, उनके मैंने सारे आंसर दे दी हैं, तो अगर अब भी भी आपके कोई माइन में कोई कोशन या क्वेरी हो, तो डेफिनेटली आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, फेसबु करें, वीडियो को जादा जादा शेयर करें, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स वीडियो में, बाई, टेक किर एंड, स्टेए हल्दी